रेटमी नोट एड प्रो फिंगर लॉक सेटिंग तो आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जुए अपने शाओमी के डिवाइस पर फिंगर लॉक सेटिंग कैसे सेट कर सकते हैं तो उसका setting दोस्तों अगर आप एक बार देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से set करना होगा तो मैं आपको full process बताने वाला हो किस तरीके से आपको finger lock set करना है तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अभी तक अपने phone पे कोई भी lock जो है वो set नहीं किया हुआ है तो subscribe करके bear icon को click जरूसे कर लेना यहीं आप online पेसा कामाना चाते हैं तो video description पर आपको link मिल जाएगा तो चलिए video शुरू करते हैं सबसे पहले आपको जाना है mobile setting पर उसके बाद scroll down करके आपको नीचे password and security पर click करना है password and security पर click करने के बाद finger print पर आपको click कर देना है उसके बाद दोस्तों अगर आपने lock set नहीं किया है अभी तक तो pattern, pin, password कोई भी select करके आप पहले तो एक बार lock set कर लेजेगा आपने screen के लिए ठीक है तो यह lock apply हो जागा आपकी screen पर तो इस तरह के से मैंने pattern जो है set कर दिया है और continue पर click कर दिया ठीक है confirm अभी दोस्तों लास्ट में अपने एक करना होगा इस तरीके से तो आप जोए दोस्तों आपने finger को ठीक है finger को जोई दोस्तों आप प्रेस्ट करते रही है move करकर के तो आप देख सकते यहाँ पर तो आपको finger जो है वो पूरी तरीके से यहाँ पर घुमा फिरा के 8 करवाना होगा तभी यह चीज़ काम करते हैं ठीक है स्वरा सा time देना होगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इस पेस जो है ज्यादा नहीं है ठीक है आपके fingerprint के वहाँ पर तो यहाँ पर इस तरीके से आपको अच्छे तरीके से एट कर देना है और डान कर देना है अभी दोस्तों आप देख सकते हे आपकर finger print लॉक जो हो ऑफिक है तो इस तरीके से यह चीज़ काम करते तो अगर आपको fingerprint lock setting करना है तो इस process को follow करते हुए आप fingerprint lock set कर सकते हैं तो आज की इस video बोटो सो बस इतना ही उम्मिद करते हैं आपको यह video पसने आओगा Thanks for watching